दोस्तो देश आज 75 दिवस मना रहा है जै होम गाड़निंग फैमिली की तरफ से और जै होम गाड़निंग फैमिली को सभी दोस्तों को भाई भेहनों को सुतनता दिवस की हर दिख सुप काम नाएं दोस्तो ये सामने जो पौधा आप देख रहे हैं अमरूत का पौधा है और देख सकते हैं कि फूल से लदा हुआ है और इसमें बहुत सारे फूल अभी भी आ रहे हैं तो दोस्तो पूरा वीडियो अमरूत के पौधे पर है और उसकी केर टिप्स पर है कि कैसे अमरूत का पौ असान होता है पूरी के टिप्स बताऊंगा इससे पहले चैनल पर जो फर्स टाइम विजित कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि गाड़ निए ऐसे हलफुल कॉंटेंट मैं आपको दिखा सकूं तो वीडियो को दोस्तों पूरा कम होता है खाने में काफी अच्छा होता है पिछले चार पांच सालों से यह हमारे टेरिस पर है और इसी ड्रम में लगा हुआ है लोहे के कोई भी दिक्कत नहीं आती है और दोस्तों बहुत ही आसानी से मैंने इस प्लांट को लगाया था और सालों साल यह मुझे फूरूट खिला रहा है और मुझे बहुत अच्छा लगता है अमरूत का पौदा टेरिस पर जब इसमें फ्लावरिंग होती है फ्रूटिंग होती है और मैंने अभी एक नया प्लांट भी पर्चेस किया था आप लोगों ने देखा होगा यह भी अमरूत का एक छोटा सा पौदा एक इसमें लगा हुआ है हाला कि छोटे पौदे में फ्रूट लेना ठीक नहीं होता है और यह जो आप देख रहे हैं यह करीब चार से पांच साल पौराना पौदा है मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं कि मैंने चार से पांच साल का जो सफरतें किया इस प्लांट के साथ अगर मैं प्रूनिंग नही करूं गा उसको आकार नहीं दूंगा तो usko में अपने टेरिस पर नहीं रेक पाऊंगा तो कि दोस्तों प्रूनिंग चाहे रूट की की जाए चाहे पत्तों की चाहे टेहनियों की करके ही एक अच्छी कैनोपी बनाई जाती है जैसे मैं पत्ती को दिखे यहां तोड़के आपको दिखा रहा हूं अब पत्ती को तोड़ने पर दोस्तों यह होता है कि यहां से नई ब प्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी बस आरतिया है कि उनके पास हो वह बीज वाला ना हो ग्राफ्टेट प्लांट हो या एयर लेरिंग से तैयार किया हुआ पाउदा हो जो लोग बीजनर्स हैं और नए हैं और इस चैनल को देख रहे हैं तो दोस्तों वह कभी कभी सोचते हैं कि मैं अपने टेरिस पर कौन से अमरूत की वर्याटी का पौधा लगाऊं कि जल्द से जल्द उसमें फ्रूटिंग हो सके तो मैं उनको सजेस्ट करूंगा ताइवान पींग या ताइवं बहुत जल्द फ्लॉडिंग सफेद उस्टार्ट हो जाता है जो तो एक ही दो हैं जो कि थोड़ा देर में फल देती हैं जिसमें 1 kg है 1049 है इसमें काफी थोड़ा समय लग जाता है क्योंकि यह जो पौदे होते हैं काफी समय लेते हैं सारी विराट्रियों में जल्दी फ्लावरिंग स्टार्ट नहीं होती है दोस्तों कुछ विराट्रियां ऐसी हैं जो कि अभी नई नहीं आई है जिसमें रेड डामेंड गुवावा है वो अभी मेरे पास नहीं है बताते हैं कि उसमें सीड बहुत कम होता है और मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द उसको मंगा के अपने टेरिस पर प्लान्टेशन करके आपको दिखाऊं क्योंकि वह का साइज क्या होना चाहिए कंटेनर कौन सा लें और उसमें फर्टिलाइजर कौन सा दें मिट्टी कौन सी लें हर तरह से गंबले में लगे अमरूत के पौधे पर जान देना पड़ता है तब जाके अच्छी फ्रूटिंग हो पाती है दोस्तों मैं अभी बताने वाला हूं दोस्तों अगर आप अच्छी वरैटी का अमरूत का पौधा लेंगे और एक अच्छा कंटेनर लेंगे या गुरूबाइग लिभी ले सकते हैं दोस्तों अमरूत का पौधा चाहे आप जिस गंबले में लगाईए ग्रोबाइग में लगाईए प्लास्टिक के पौट में लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अगर आपके टेरिस में इन सब चीज़ों में पौधा लगा हुआ है तो फर्स की जो हीट है वो इस गंबले में ट्रांसफर ना हो यानि कि अगर ज़्यादा हीट यानि गर्मी इस गंबले में जाएगी और रूट में प्राब्लम आएगी तो पौधा अपने फूल फल को गिरा देगा और उसमें कोई भी डेबलेपमेंट नहीं होगा दीरे दीरे पौधा डेड़ भी हो सकता है तो ज़्यादा तर मैं कोशि करता हूं दोस्तों फर्टिलाइजर के रूप में मैं साल में दो बर फर्टिलाइजर देता हूं फर्टिलाइजर में मैं वर्मी कंपोस्ट नीम की खली मस्टर्ट की फर्टिलाइजर बायोजाइम के दाने इनी सब और्गनिक फर्टिलाइजर का प्रयोग करता हूं कीट मक करता हूं कभी-कभी जो है साप gestein का फंगस से बचने के लिए इस पर इस प्रे करता हूं लेकिन Guide यब स्टार्ट हौ mix तो मैं वह भी इस पर कोई करता हूं धो सो कभी-कभी क्या होता है कि आपके अम्रूत के पौधे में फ्लावरिंग गिरने लगते हैं और फल रुकता नहीं इसके कई कारण हो सकते हैं पहली जो मैं बता रहा हूं वह हीट हो सकता है यह ज्यादा गर्मी और दूसरा पॉलनेशन की समस्या दोस्तों पॉलनेशन की समस्या से बचने के लिए आ आप अपने टेरिस पर फूल वाले पौधे थोड़े जरूर लगा है जिसे गुलाब है गेंदा है जो भी आपकी फ्लावर वाले प्लांट से थोड़े बहुत जरूर लगाने चाहिए क्योंकि अगर पॉलनेशन नहीं होगा तो पौधे में फल नहीं बनेगा रोस्तों पौधे को मिलनी चाहिए उससे नहीं मिल पा रही है तो इस वज़े से फ्रूट गिरता है तो उसके लिए आप इसमें वर्मी कंपोस्ट बायोजाम के दाने बायोजाम के दाने आप 15-15 दिन में देते रहें और गैनिक होता है उससे माइक्रोनेटर्स की जो भी कमी होती ही वह दूर हो जाती है और दोस्तों यह सनलाइट वाला पौदा है यानि सुर्य का पूरा प्रकास इसको मिलना चाहिए यह च्छाओं में नहीं चल पाएगा तो कोशिश करिए कि मॉर्निंग से लेकर एवनिंग तक की सनलाइट अमरूद के पौदे को मिलती रहता भी पौद